दोस्तों, आज हम एक ऐसे बिजनेस प्लान के बारे में बात करने वाले हैं जो आपको बेहतरीन अर्निंग के साथ एक रोज़गार भी मुहैया कराने वाला है। अगर गांव में आप रहते हैं तो गांव में कैसे दूध डेयरी का काम खोल सकते हैं और बेहतरीन सी अर्निंग कर सकते हैं। अगर आपके पास अच्छा खासा दूध मिलता है तो आप हज़ार रुपये प्रतिदिन भी कमा सकते हैं, पूरा डिपेंड करेगा या इससे ज़्यादा भी कमा सकते हैं। तो how to open dudh dairy in village, तो वो अमूल की बात करें या नमस्ते इंडिया की बात करें, पराग या पारस या मदर इंडिया, बहुत सारी कंपनी अलग अलग कंपनियां हैं। तो उन सभी का अगर आप किसी का भी दूध डेयरी अपने गांव में ओपन करना चाहते हैं, खोलना चाहते हैं, तो कैसे खोलेंगे उसका पूरा प्रोसेस बताएंगे, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, कितनी कमाई कर पाएंगे, कितना इन्वेस्टमेंट होता है, मतलब सारी जानकारी दूध डेयरी जो कंपनी देती है वो क्या आपको कोई सामान प्रोवाइड करवाती है, सारा डिटेल के साथ बात करेंगे। बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन झागड़े और आप देख रहे हैं दोस्तों अपना चैनल helpinhindi. अगर आपने अभी तक helpinhindi चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको लगातार ऐसे ही बिजनेस आइडियाज़ और सीएससी से रिलेटेड वीडियो और गवर्नमेंट से रिलेटेड वीडियो लगातार मिलते रहते हैं, और साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लें। तो चलो फुल डिटेल जानने के लिए आपको आ जाना है हमारी वेबसाइट पर, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो यहाँ पर मैंने पूरा डिटेल दिया गया है गाँव में दूध डेयरी कैसे खोलें, संपूर्ण जानकारी यहाँ पर आपको पूरा डिटेल मिल जाता, पढ़ पढ़ सकते हैं। तो क्या इसमें बेहतरीन सा रेट मिलता है आपको पता होगा। अगर आपके गांव के आसपास कोई डेयरी होगी तो वहां पर जो भी किसान या जो भी दूध उत्पादन करता है वो लेकर जाता है, उसका अच्छा खासा रेट दिया जाता है। आप अगर गांव में रहते हैं और आपके पास दूध लेने वाला आता है तो लगभग तीस से पैंतीस रुपये के अप्रॉक्स लेता है। लेकिन वही दूध अगर आप दूध डेयरी पर ले जाते हैं तो वो चालीस रुपये तो मिनिमम है, चालीस से लेकर पचास, साठ, सत्तर, ये डिपेंड करता है आपके दूध के फैट पर। तो वो उस अकॉर्डिंग लगता है। तो कहीं ना कहीं किसान को बड़ा बेनिफिट होता है, क्योंकि रेट में जो रेट होता है उसमें बहुत ही डिफरेंस होता है। तो दूध डेयरी में बहुत सारा दूध भी इकट्ठा होता है, जिससे आप बेहतरीन अर्निंग कर पाएंगे। तो उसको ओपन कैसे करना है आप डिटेल यहाँ पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले गांव दूध डेयरी कैसे खोलें, संपूर्ण जानकारी। उसके लिए क्या होता है दोस्तों, यहाँ पर ऑनलाइन कोई प्रोसेस नहीं होता है। तो सबसे पहले क्या होता है, आपको एक कंपनी सिलेक्ट करनी होती है कि मुझे नमस्ते इंडिया या अमूल या पराग या पारस या मदर इंडिया किसकी डेयरी ओपन करनी है, आपने डिसाइड कर लिया है। देखो यहाँ बताया गया है, जब आप कंपनी सुनिश्चित कर लेते हैं तो आपको सबसे पहले उस कंपनी के नज़दीकी स्टोरेज प्लांट पर जाना होता है। अब दोस्तों सबसे पहले क्या होता है, आपको स्टोरेज प्लांट पर मूव करना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर आपको अधिकारी मिलेंगे, वहाँ पर आपको बात करनी होती है। अब स्टोरेज प्लांट का कैसे पता करें, तो उसका एक शॉर्टकट तरीका ये होता है कि अगर आपके आसपास कहीं दूध डेयरी है, वहाँ से दूध जो इकट्ठा होता है वहाँ पर जाएं और वहाँ पर गाड़ी आती है दूध लेने के लिए, उस गाड़ी के साथ आप उनसे कांटेक्ट कर लेंगे इसका प्लांट कहाँ पर है, तो आप डायरेक्टली प्लांट पर जाकर उनके अधिकारी से बात करें। तो अब जाने के बाद जब आप बात करते हैं, बताइएगा कि मुझे अपने गांव में दूध डेयरी ओपन करनी है, तो सबसे पहले रूट देखते हैं कि आपके रूट पर वो गाड़ी जाती है जो दूध लेकर आती है, क्योंकि दूध आपको देने नहीं जाना होता, उनकी खुद की गाड़ी आती कंपनी की, उसी में आपको सिर्फ दूध इकट्ठा करके दे देना होता, वो दूध ले जाते हैं।
तो रूट अगर उस रूट पर आपकी उस वो गाड़ी आती होगी तो आपका, आपको डेयरी मिलेगी। उसके लिए भी आपको कुछ दस्तावेज़ देने होते हैं, कुछ फॉर्मेलिटीज़ अदा करनी पड़ती हैं, जैसे कि आपके गांव का सर्वे होगा, आप कितना दूध इकट्ठा कर पाएंगे, आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो वैलिड है नहीं है, तो ये सारा डिटेल आपके से वो पूछेगा। अगर उन्हें लगेगा कि नहीं यहाँ पर आप दूध दे पाएंगे एक क्विंटल, दो क्विंटल या तीन क्विंटल, ज़्यादा जितना ज़्यादा दूध देंगे उतने ही ज़्यादा आपका प्रॉफिट या आपका मार्जिन इंक्रीज होने वाला है, क्योंकि इसमें परसेंटेज का खेल होता है, आपको प्रति लीटर परसेंटेज दिया जाता है और उसके आधार पर ही आप अर्निंग कर पाएंगे। तो आपको खोलने के लिए सबसे पहले अपने नज़दीकी प्लांट जाकर अधिकारी से बात करनी होगी, उनसे संपूर्ण जानकारी लेकर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल इसका ऑनलाइन प्रोसीजर कोई भी नहीं होता कि आप ऑनलाइन इसे अप्लाई कर पाएँ। अब इसके बाद दूध डेयरी खोलने में कितना पैसा लगता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। फिलहाल अगर हम बात करें किसी कंपनी के, तो दोस्तों यहाँ पर कोई भी पैसा नहीं लगता है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट ही होता है। और क्योंकि कंपनी आपको वो सारी मटेरियल्स देती है जो दूध जो भी होता है उसको जो भी नापने की बात करें या उसके फैट डिसाइड करने की बात करें और स्टोरेज की बात करें, वो सभी सामान आपको कंपनी मुहैया कराती है। जैसे कि वेट मशीन जिससे आप वेट करेंगे दूध का, फैट मशीन जिससे फैट नापेंगे, और एक फैट मशीन चलाने के लिए दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए आपको एक बैटरी और एक सोलर पैनल, सोलर, सोलर पैनल दिया जाता है जिससे वो चार्ज होकर चल सके। और जार दिए जाते हैं जिसको कैन भी बोलते हैं, जिसमें दूध आप स्टोरेज करेंगे और उसको साफ़ का, साफ़ सफाई का, क्योंकि दूध में बहुत ही ध्यान रखना पड़ता है, तो उसको साफ़ करने के लिए केमिकल्स आते हैं, वो सब कुछ कंपनी आपको देती है। तो ये तो हो गई, इसमें आपको कोई कॉस्ट नहीं देनी। दूध डेयरी में कितनी कमाई होगी ये भी आप यहाँ पढ़ सकते हैं, फुल डिटेल में बताया क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे आपको दूध डेयरी खोलने के लिए। तो ये पूरा स्टोरेज, और आपको दूध डेयरी खोलते समय आपको कुछ चीज़ें ध्यान देनी होती हैं कि अगर आपका दूध डेयरी, देखो ये एक ऐसी चीज़ है, हो सकता है ख़राब भी हो जाए, तो आपको कहीं ना कहीं नुकसान भी उठाना पड़ सकता है। तो ये जानकारी कैसे लगी कमेंट करके बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। अगर ये आपको वीडियो पसंद आया जानकारी, तो हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आप ये बिज़नेस के बारे में और जानना चाहते हैं कि इसमें कैसे आपको नुकसान या फ़ायदा हो सकता है, तो मुझे कमेंट करें। और आप जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हो वहाँ का आप नाम ज़रूर कमेंट करें, जिससे हम वहाँ पर और भी सूटेबल जानकारी आपको दे सकें। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो वहाँ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दें। Thanks for watching.